हेलो चिल्डरन वेल्कम टू तो कार्नेशन कार्ड एक्टिविटी या में चाहिए वाइट रेड और ग्रीन कलर का पेपर पिंकिन सीजर एक नॉर्मल सीजर स्केच पैंस स्केल गुलू और पैंसी चलो लेट स्टार्ट दा एक्टिविटी पहले हम 20 बाइ 25 सेंट्रिमेटर का वाइट कार्ड शीट से बना हुआ गुरिटिंग कार्ड बेश के लिए यूज करेंगे सो फ़र्स्ट हम पेंसिल से बाउडर बनाएंगे उसके बाद हम बलाग स्केच पिन यूज करके उसके उपर आउटलाइन करेंगे चलो हम ब्लैक कलर दी इसको आउट लाइन बनाएंगे इस तरह से हमें आउट लाइन बनाना है अब हम इस पर बटरफलाई और फ्लावर ड्रॉप करेंगे आप अपने चोई से विंग्स डेकोरेट कर सकते हो तो हम पहले ब्लैक स्केश पेंसे इसको आउट लाइन बनाएंगे अपने लाइन बनाएंगे यहाँ पर बटरफलाई को हमने आउट लाइन बनाया अभी आउट लाइन के बाद हमें इसे कलर करना है यहाँ पर आप अपने फेवरेट कलर से कलरिंग कर सकते हो इस तरह से यहाँ पर मैंने लाइन बनाई है ऐसे लाइन बना के आपको यह कलर रिंग कंप्लिट करना ही यहाँ फ्लावर में भी लाइन एड़ कर सकते हो चलो बटरफलाई में हम थोड़ा सा डिटेलिंग एड़ करते हैं यह हमारा बटरफलाई और फ्लावर कंप्लिट हो गया यह हमारा कार्णेशन कार्ड का फ्रन्ट साइड बन गया अभी हम गर्ण कलाकी पेपर पर स्टेम और लिव्स डॉप करेंगे और उसको कट करेंगे हम एक स्केल से लाइन बनाएंगे और उसको सीजर से कट करेंगे यहां पर हमें स्लोली कटिंग स्टार्ट करना है आप कटिंग के लिए अपनी ममी की हेल्प ले सकते हो देखिए हमने यहां पर लिव्जास प्रेम कर्ट कर दिया अब हम इसको पेस्ट करेंगे हमें दोनों साइड को लिव्ज पेस्ट करके सेंटर में स्टेम पेस्ट करना है यह हमने यहां पर पेस्ट कर दिया अभी हम रेड कलर के पेपर से 10 बाइ 10 सेंटिमेटर के एक स्क्वेर कट करेंगे उसको इसे फोल्ड करेंगे यह हमने प्रॉपरली प्रेस किया और यह हमारा सेकेंड फोल्ड हो गया यह हमारा थर्ड फोल्ड और उसको हम इसे ट्राइंगल शेप में फोल्ड करके प्रेस करेंगे और यहां से आपको ब्लाइक स्केश पेंड जहां पर मार्किंग अपको दिख रहा है वहां से आपको पिंकिन सीजर से उसको कर्ट करना है हापे हम इसको ओपन करेंगे इसी ओपन करने के बाद आपको यह ऐसे दिखेगा यहां से आपको कट करना है यहां पर आप सिर्फ एक लाइन कट करोगे उसके बाद पूरा फ्लार आप फैन फोल्ड में फोल्ड करोगे फोल्डिंग आपको एक दूसरे के उपर ठीक से ओरलाप करना है और प्रेस करना है इस तरह से हमने यहापे पूरे फ्लॉर को फोल्डिंग से कम्प्लीट किया ओपन करने के बाद आपको इस तरह से दिखेगा चलो अब हम इसको अरेंज करते हैं आपको इसको प्रॉपरली प्रेस करना है और गलू से आपको पेस्ट करना है इसका नीचे वाला पाठ हम वाइट बेस पे लगाएंगे और इसको प्रॉपरली प्रेस करेंगे इसी तरह से हमें सारे पार्ट से हपपे पेस्ट करने हैं तीन ट्रेड और लास्ट वाला ग्रीन कलर में आ जाएगा और ग्लू लगाने के बाद आपको स्लोवली कार्ड को क्लोज करना है कार्ड को आपको प्रॉपरली प्रेस करना है और दो-तिन मिनिट तक वेट करना है जब आप कार्ड ओपन करोगे तो आपको ये फ्लॉवर इस तरह से दिखेगा यहाँ पे आपको कार्ड डेकोरेट कर सकते हो आप हैपी टीजर्स डेई या आप कोई भी अपना फ्रेट टाइटल ले सकते हो आप अपने मन से इसको डिजाइन से करके यहाँ पे डेकोरेट कर सकते हो सो चिल्डर्न यहाँ पे हमारा कार्नेशन कार्ड रेडी हो गया आप जब यह ओपन करोगे आपको इस तरह से दिखेगा थैंक यू चिल्डर्न और हैव नाइस देल